तमेशकार दोस्तों, आज मैं आपको सबसे पहले कुछ वीडियो दिखाना चाहता हूँ जो की पोस्ट किया गया है इस्राइल डिफेंस पोर्सेस के ट्विटर हैंडल से ये कुछ ऐसे वीडियो हैं शाहन हम अपने देश के अंदर इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं यहाँ पर आप देखो के ये बेसिकली क्या हो रहा है कि जो गाजा पट्टी है वहाँ से बहुत सारे रॉकेट्स लाँच के जा रहा है इस्राइल के अंदर इस्राइल भी रॉकेट लाँच कर रहा है लेकिन यहाँ पर इस्राइल ने ये वीडियो पोस्ट किया है कि किस तरह से जब गाजा पट्टी से रॉकेट लॉंच किये जाते हैं तो उनका जो डिफेंस सिस्टम है वो हरकत में आ जाता है और वो उस रॉकेट को किल कर देता है तो इसी प्रकार के आपको वीडियोज दिख रहे हैं इसके अलावा भी मैं आपको दिखाता हूँ इस तरह के कई सारे वीडियोज यहाँ पर जो इस प्रकार से हमें देखने को मिल रही है तो दोस्तों यहाँ पर जाहिर सी बात है कि एक सवाल आपके मन में लगाता रहेगा कि इतने सारे जो रॉकेट्स लॉंच किये जा रहे हैं इसराइल के उपर तो इसराइल अपने आपको प्रोटेट कैसे करता है और इसका में कारण है वो है आपका आइरन डॉम आपने इसके बारे में पहले सुना होगा और बताया जा रहा है कि अभी तक यह जो करेंट में यहाँ पर पूरा यूद्ज जैसा छेड़ रखका है और जैसा कि आपको पता है UPSC के एक्जामस आ रहे हैं अगर आप अपने प्रिप्रेशन कर रहे हो तो आप हमारे कोर्स को जॉइन कर सकते हैं जैसालम में हुआ इसको देखते वे जो गाजा पट्टी में पलेस्टीनियंस रहते हैं उनको ये पसंद नहीं आया वहां के जो आइरन डोम इंटर्सेप्टर है उसके द्वारा तो इसराइल में तो क्या होता है ना कि बहुत सारे साइरन्स वगर लगे हैं जगा जगा पर जब भी रॉकेट लॉंच होता है और जब भी यहां पर ट्रैकिंग उसकी की जाती है तो उस एरिया में साइरन बज अगर एनमी कंट्री से हमारे देश पर कोई भी रॉकेट लॉंच होता है कुछ भी अटाक किया जाता है तो S-400 यहां पर एक्टिव हो जाएगा और उस रॉकेट को एक तरह से डिस्ट्रॉय कर देगा इसी को कहा जाता है एर डिफेंस सिस्टम और यह वाला जो आईरन डोम है यह भी वही एर डिफेंस सिस्टम है जो कि डवलप किया गया है इसराइल की कंपनी है रफैल एडवांस्ट डिफेंस सिस्टम अब इसको कंफ्यूज मत कर ले ना रफैल एरक्राफ्ट से वो फ्रांस का जो है वो एक अलग चीज है यहां पर हम बात करें इसराइल के हमने जो पाइथन 5 है उसको भी इसी से खरीद कर यहां पर लगाया है तो यह जो रफैल एडवांस डिफेंस सिस्टम है इन्हों ने इसको बिल्ट किया है लेकिन टेक्निकल सपोर्ट और कई सारी चीजें जो फाइनिशल हो गया वो युनाइट स्टेट्स के द्वारा प्र प्रोटेक्शन मिल सके लेकिन पहले क्या होता था जब यह डिफेंस सिस्टम नहीं था तो इसराइल को बहुत दिक्कत होती थी यहां पर जब भी कोई रॉकेट लॉंच दिया जा रहा है फिर उनको कुछ और करना पड़ता था तो बहुत देंजर होता था लेकिन यह आने क जाता है डेविट स्लिंग और दूसरा कहा जाता है एरो यह क्या करता है मीडियम और लॉझ रेंड के जो थेट हैं जैसे ड्रोन हो गया, हो गया, मिसाइल हो गया, प्लेंस हो गया कई प्रकार की चीज़ों को ये shoot down कर सकता है next आपके मन में एक और सवाल आ सकता है कि ये जो नाम है इसका iron dome क्यों रखा गया iron dome इसलिए है जैसा कि आप इस picture में देख सकते हो suppose यहाँ पर गाजा पट्टी है ठीक है यहाँ से कोई rocket launch हो रहा है तो एक तरह से ये जो पूरा इसराइल का land है उसको dome shape में आप इस तरह imagine कर सकते हो तो एक तरह से iron dome का मतलब हो गया कि ये जो पूरा dome shape है यहाँ पर इसको protection मिलती है यहाँ पर जो लोग रह रहे हैं उनको protection मिलेगी इसी प्रकार से इसका नाम यहाँ पर रखा गया इसमें interesting जी याद रखेगा कि जब भी कोई rocket launch हो रहा है जैसा कि आप देख रहे हो गाजा से ये rocket launch हो रहा है तो यहाँ पर इसराइल में इस तरह के जो iron dome के defense system है वो लगे वे हैं जैसे कि आप नीचे देख सकते हो और यह इसको vertically यहाँ पर kill करता है जैसे ही इसको पता चलता है यहाँ पर radar detection unit लगा हुआ है radar detect करेगा कि क्या यहाँ पर rocket launch हुआ है फिर यहाँ पर battle management control system होता है लोग रहते हैं उसको track करते रहते हैं फिर यहाँ पर होता है missile firing unit इस तरह का unit होता है और यह जो unit है मैं आपको बता दूँ कि mobile भी होता है मतलब एक जगा से दूसरे जगा जा सकता है और कई सारे unit होते हैं जो fixed होते हैं कुछ जगा पर ठीक है तो यह क्या करते हैं कि यहाँ से जो rocket है उसको launch करते हैं कि इसको यहाँ पर destroy किया जा सके और यहाँ पर आप देख भी सकते हो कि यह है आपका iron dome और यह vertical तरीके से यहाँ पर launch किया जाता है और इसके अगर हम technology की बात करें तो याद रखेगा radar system पर based होता है यहाँ पर जो मैंने पता है न radar detection unit इसके माध्यम से यह होता है और vertically launch किया जाता है इसके अलावा मैं आपको बता हूँ जैसे ही होता है आपका explosion और जो sirens है वो उस particular area में सुनाई देते हैं इसके आप देख सकते हो इस तरह का explosion यहाँ पर बहुत सारे आपको देखने को मिलेंगे मैंने आपको शुरुवात में वीडियो में भी दिखाया और यहाँ पर siren जो है वो ground पर बच जाता है यह एक important चीज है लेकिन इसमें हमें आपको एक और interesting चीज बताता हूँ ऐसा नहीं है कि suppose यहाँ पर 100 rocket launch किये गए गाजा पटी से ठीक है तो क्या इसका मतलब यह हुआ कि यह जो iron dome है वो 100 इस तरह का intercept करके उसको kill करेगा नहीं ऐसा नहीं होता है यह जो iron dome का system है यह basically देखता यह है कि क्या वो जो rocket है क्या उससे इसराइल को कोई खत्रा है क्या इसराइल के कोई infrastructure को खत्रा है या फिर जो populated region है क्या वो वहाँ पर गिरेगा अगर ऐसा है तब तो यह launch कर देता है उसको destroy करने के लिए लेकिन अगर ऐसा लगता है कि वो rocket किसी simply barren land पर जाकर गिर जाएगा मतलब उसस उसको बनाए हुए 10 साल हो गए और 10 साल में तो आपको पता है technology काफी change हो जाती है लेकिन क्या इन्होंने कुछ इसमें technological advancement किया है change किया है दिखे ऐसा बताया जाता है कि जो इसका hardware है यह जो मैंने आपको पुरा defense यह बता है hardware जो है वो अभी तक same है उसमें कोई change नहीं लेकिन इसके अंदर capability ऐसी है कि future में भी कोई threat आएगा जो कि अभी तक कोई threat नहीं है लेकिन future में भी कुछ ऐसा threat होता है तो उसको भी destroy करने की ताकत रखता है यह लेकिन इसके साथ साथ में आपको बताऊं कई सारे criticism भी इसको लेकर होते हैं basically criticism इसलिए होता है कि यह जो iron dome का system है वो आपका conflict को और जादा लंबा खीज देता है वो और जादा बढ़ा देता है fundamentally ऐसा यहाँ पर कई सारे experts का मानना है उनका यह कहना है कि यह अच्छा करने के बजाए बहुत जादा harm करता है क्यों करता है basically उनका कहना है कि जो हमास है जो जो आपका militant organization है गाजा पट हमास जो है उसको लगता है कि अब शायद हम launch करती ही रहेंगे मतलब कि यह war को एक तरह से बढ़ा देता है एक प्रकार से आप यह कह सकते हो तो यह थोड़ा सा criticism भी होता है लेकर अब I don't know कितना justified है criticism नहीं है वो एक अलग बात है आप बता सकते हो comment section में लेकिन next अब हम दे सके लेकिन यहाँ पर जो companies हैं जो Israeli officials हैं उनका कहना है कि 90% success rate हमें यहाँ पर देखने को मिलता है मतलब 90% तक जो rockets है वो इसको destroy कर सकता है और यहाँ पर आप देख सकते हो Tuesday को जो Israeli military है उन्होंने कहा कि again जितने भी rockets launch किये गए थे Gaza पटी से वो 90% को उसने destroy कर दिया था और अभी तक करीब 500 से जादा जो है missiles गाजा से launch किये जा चुके हैं ऐसा उनके military officials का बयान आया है ठीक है और यहाँ पर एक और चीज benefit इसका क्या देख कि कई सारे benefits है आईरन डोम एक तरह से मैंने आपको बताया कि उनकी जो life है इस्राइल के अंदर कई सारे लोगों की change कर देख रहे होते हैं वीडियो record कर रहे होते हैं उनको आराम से पता है कि हमारा जो defense system है वो work करेगा और उसको destroy कर देगा और इस तरह से वो थोड़ा सुरक्षित होते हैं इसके अलाबा यहाँ पर कई सारे जो experts हैं वो यह भी कहते हैं कि आईरन डोम आने की वज़े से जो पह है human life को infrastructure को वो भी कम हो जाती है इसकी वज़े से in fact मैं आपको बताऊं खुद US की आर्मी ने यहाँ पर दो बैटरी जो है इस तरह के system को खरीद रखा है मतलब US ने भी खरीद रखा है आपका क्या सोचना है क्या भारत को भी यह system लेना चाहिए क्या भारत को इतने बड़ी system की इस तरह की system क्या आउशकता है प्लीज लेट मी नो इन दा कमेंट शेक्शन बताऊं